दोस्तों Study91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों World Geography में आजकल ऐसे ऐसे टॉपिक पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं जो पढ़कर सर सही बताएं तो हवा नहीं लग रही, ठीक है। अभी तक आपने पढ़ा है सर रूम सागरी प्रदेश के बारे में, जो हमने आज तक पढ़ा ही नहीं था। आज अप, अपनी क्लास में फिर से हम चर्चा करेंगे दोस्तों चीन तुल्य क्षेत्रों के बारे में, ब्रिटिश तुल्य क्षेत्रों के बारे में। सर आप कहना क्या चाहते पता नहीं सर, World Geography में टॉपिक मिलती कहाँ है? भाई अपना काम है ना ऐसी टॉपिक को ढूंढ कर पढ़ाना जिस टॉपिक पर आज तक किसी ने चर्चा ही ना किया हो, ठीक है, अपना काम है। हम लोग दोस्तों डिटेल कवर कर रहे हैं World Geography में, इतने डिटेल में दोस्तों आपको मैटर कहीं नहीं मिलेगा। ये चैप्टर का नाम पढ़ के ही आपको डर लग जाएगा, ठीक है। मैं कह रहा हूँ डरने की बात नहीं है, ठीक है। आप समय दीजिए, इन सारे सवालों का जवाब इतना आसान है, इतना आसान है कि आप क्लास में ही चीज़ों को याद कर पाएंगे। बस थोड़ा सा समय देना है और आपको सीखना समझना है, ठीक है। Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय के लिए फाउंडेशन कोर्स भी लॉन्च किए गए, आप चाहें तो इसके बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं, हमारा हेल्पलाइन नंबर है, ठीक है। आगे बातचीत बाद में करेंगे, पहले मुद्दे की बात करते हैं, ठीक है। मुद्दे की बात क्या है, तो मुद्दे की बात यह है कि पढ़िए जरा सवाल क्या कह रहा है, आसान जवाब है, बस पढ़िए ध्यान से। लिखा है कि एशिया के तुर्की, सीरिया, इजराइल में किस प्रकार की जलवायु मिलती है। ये तो वही वाले क्षेत्र हैं जहां पर एक तरह से कह सकते हैं आतंकवाद का खतरा हमेशा मंडराता रहता है। ये देश हमेशा एक दूसरे से लड़ते रहते हैं और हमेशा चर्चा में भी बने रहते हैं। आज दोस्तों जलवायु की बात आ रही है, एक बात तो तय है सर, यहाँ के नेता का स्वभाव गरम, ने, गरम दल के नेता वाला स्वभाव है, ठीक है। गर्मी ज़्यादा है तभी तो लड़ाई झगड़ा होता है, नहीं शांति से बैठ के बातचीत कर लेते हैं, ठीक है। खैर अलग बात है। तो हमें ये बताना दोस्तों कि चाहे तुर्की हो, चाहे सीरिया हो, चाहे इजराइल है, यहाँ की जलवायु कैसी है, ठीक है। तो यहाँ की जलवायु के बारे में जब सवाल आया तो याद रखें दोस्तों, इसी के आसपास भूमध्य सागर स्थित है। भूमध्य रेखा, भूमध्य सागर में कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं। भूमध्य रेखा कहा जाता है विषुवत रेखा को। विषुवत रेखा यानी पृथ्वी के बीचों बीच से खींची गई अक्षांश रेखा जो पृथ्वी को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है, उसे हम शून्य डिग्री अक्षांश रेखा कहते हैं, ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा कहते हैं, या उसी को विषुवत रेखा कहते हैं, या उसी को भूमध्य रेखा कहते हैं। क्योंकि उसे भूमध्य कहते हैं इसलिए दोस्तों बच्चे भूमध्य सागर जब पढ़ते हैं तो कंफ्यूजन में आ जाते हैं। भूमध्य रेखा अलग है, भूमध्य सागर अलग है। ये भूमध्य रेखा नहीं हम बात करेंगे, आप भूमध्य सागर याद रखेगा, भूमध्य सागर के आसपास बसे देश हैं। तो यहाँ पे जलवायु कैसी है दोस्तों, याद रखेगा, यहाँ की जलवायु भूमध्य सागरीय जलवायु है। कैसी जलवायु दोस्तों? भूमध्य सागरीय जलवायु दोस्तों यहाँ पाई जाती है। इसको आप याद रखेंगे। ये बड़ा अच्छा सा सवाल है क्योंकि सवाल में केवल और केवल इतना पूछा है कि भाई ये, ये अच्छा ये जो देश है ना ये एशिया में पड़ते हैं, तो दोस्तों भूमध्य सागर के आसपास जो देश स्थित हो गए उन्हें कहा। अच्छा मान लीजिए, चलिए आज तो ये दे दिया, कल को कुछ और भी दे सकता है ना। जैसे मान लीजिए ये ना देकर आपसे लिख दे पुर्तगाल। पुर्तगाल है दोस्तों स्पेन में, पुर्तगाल स्पेन में कर रहे हैं यार, पुर्तगाल लिख दे। पुर्तगाल है वैसे यूरोप में, कहाँ स्थित है? यूरोप में, लेकिन फिर भी याद रखेंगे पुर्तगाल में भी किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? भूमध्य सागरीय जलवायु। हो सकता है पुर्तगाल ऑप्शन ना देके स्पेन ऑप्शन दे दे, स्पेन, स्पेन, ठीक है। स्पेन में भी कौन सी जलवायु पाई जाती है? वहां भी भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। हो सकता है स्पेन ना दे करके फ्रांस दे दे, फ्रांस, ठीक है। फ्रांस में खास करके जो दक्षिणी फ्रांस है वहां पर दोस्तों भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। या फिर एक देश आपने पढ़ा होगा यूरोप में, यूगोस्लाविया। कौन सा देश है दोस्तों? यूगोस्लाविया, ठीक है। ये मैं क्यों आपको बता रहा हूं, चलिए आज एशिया की बात आई तो आपने बता दिया कि भाई तुर्की है, सीरिया है, इजराइल है, यहाँ पर भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। लेकिन मामला अगर यूरोप का आ जाए तो आप बता पाओगे कि नहीं, तो आप ये बताइएगा, ठीक है। हमारी क्लास में ना थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना पड़ेगा, कुछ नई नई चीजें भी सीखने रहना पड़ेगा कि जो सवाल आए उससे हटकर क्या पूछा जा सकता है। अगला सवाल दे रहा है कि उत्तरी अफ्रीका, उत्तरी अफ्रीका पढ़ते ही ना बच्चा इतनी जल्दीबाजी में होता है, उत्तरी अमेरिका सोच लेता, तुरंत सवाल गलत कर देता है। अफ्रीका अलग महाद्वीप है, अमेरिका अलग महाद्वीप है, ठीक है। हम उत्तरी अफ्रीका की बात करें, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ये मिस्र वगैरह जो सहारा का मरुस्थल वगैरह वो दोस्तों उत्तरी अफ्रीका में। तो लिख रहा दोस्तों उत्तरी अफ्रीका के किस देश में भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र पाए जाते हैं। हमने यूरोप बता दिया, हमने एशिया बता दिया, ठीक है। अगर आप उत्तरी अफ्रीका की बात करेंगे तो उत्तरी अफ्रीका में दोस्तों आप लीबिया का नाम पढ़ेंगे, लीबिया का। आपने दोस्तों ट्यूनीशिया का नाम पढ़ा होगा, ठीक है, ट्यूनीशिया का नाम पढ़ा होगा, उत्तरी अफ्रीका में है, ठीक है। ये दोस्तों जो सहारा मरुस्थल उसके आसपास के क्षेत्रों में आते हैं, या फिर अल्जीरिया हो गया, या फिर मोरक्को देश हो गया, अल्जीरिया, अल्जीरिया या फिर मोरक्को, ये दोस्तों जो देश हैं ये उत्तरी अफ्रीका में स्थित देश हैं। यहाँ पर भी किस तरह की जलवायु पाई जाती है? भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। इसे आप अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा, ठीक है। अगले सवाल पर आइए। अगला सवाल क्या कह रहा है? लिख रहा है दक्षिण अफ्रीका। अब उत्तरी अफ्रीका की बात समाप्त हुई, दक्षिण अफ्रीका के किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु पाई जाती? भूमध्य सागर के तुल्य मतलब जैसी ही जलवायु दोस्तों पाई जाती है। तो दक्षिण अफ्रीका का जो खास करके दक्षिण पश्चिमी एरिया है, दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र, कौन सा? दक्षिणी, दक्षिणी पश्चिमी, पश्चिमी जो क्षेत्र है दोस्तों, वहां पर कैसी जलवायु पाई जाती है? वहां भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु पाई जाती है। तुल्य का मतलब क्या है? तुल्य का मतलब देखिए यहां भूमध्य सागरीय जलवायु था, यहां भूमध्य सागरीय तुल्य आ गया। तुल्य मतलब उसी के जैसा, ठीक है। कैसे? भूमध्य सागरीय जलवायु के जैसा ही जलवायु पाया जाता है, इसलिए दोस्तों उन्हें तुल्य कहा गया। इसी तरह जो हम चीन तुल्य या ब्रिटिश तुल्य पढ़ रहे हैं अभी, उसके बारे में दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा, तो जरा समझिएगा, ठीक है। जब नए नए, हम तो कहते हैं ना नया सवाल पढ़ो, कितने दिन तक घिसा पीटा सवाल पढ़ते रहोगे, ठीक है। कोई बच्चा कहता है सर ये चैप्टर आप डिटेल से पढ़ा दीजिए पहले, फिर क्वेश्चन आंसर करें। भैया डिटेल पढ़ना होना, संपर्क कीजिए पेड क्लास में आइए, वहां डिटेल में चर्चा होगा। यहाँ तो हम आपकी नींद खोल लें कि आपने आज तक पढ़ा क्या। आपको अगर कहीं से ज्योग्राफी आपने पढ़ा है और आपने इन चीजों को नहीं पढ़ा तो फिर आपने पढ़ा ही क्या।
अपने घर से सवाल नहीं बना रहे हैं ना, ये परीक्षा में पूछे जाने वाले सवाल हैं, बहुत ध्यान से पढ़िए और जवाब दीजिए। अगला सवाल दे रहा उसी तरह के, जैसे हम लोगों ने एशिया कवर किया, यूरोप कवर किया, उत्तरी अफ्रीका कवर किया, दक्षिणी अफ्रीका कवर किया, उसी तरीके से अब अमेरिका की तरफ बढ़ते हैं। सवाल आ रहा है दोस्तों कि उत्तरी अमेरिका के किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु मिलती है। तुल्य मतलब भूमध्य सागरीय क्षेत्र में जिस प्रकार की जलवायु उसी के जैसा जलवायु मिलता है दोस्तों, ये कहाँ पर मिलता है। अगर हम बात करें उत्तरी अमेरिका की तो ठीक है, तो उत्तरी अमेरिका में दोस्तों ठंडे जलवायु के क्षेत्र में कैलिफोर्निया का नाम आता है, और कैलिफोर्निया में खास करके जो मध्य कैलिफोर्निया का क्षेत्र है, मध्य मध्य कैलिफोर्निया कैलिफोर्निया जो क्षेत्र है दोस्तों, वहां पर इस प्रकार की जलवायु देखने को मिलती है, भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु। तुल्य शब्द जरूर याद रखिएगा, वरना फिर आप कंफ्यूजन में गलत करेंगे। अगला सवाल देखिए, अगला दे रहा है कि अमेरिका का कौन सा क्षेत्र फलों के निर्यात के लिए विशेष रूप से जाना जाता है, वहां पर बहुतायत मात्रा में दोस्तों फल होते हैं। अच्छा, मैं एक चीज तो बताना ही भूल गया, केवल उसी क्षेत्र में नहीं, याद रखिए जहां भी भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है, भूमध्य भूमध्य सागरीय सागरीय जलवायु की विशेषता ही क्या है दोस्तों, इसकी एकमात्र विशेषता है वो क्या है दोस्तों, यहाँ पर रसीले, विशेषता विशेषता कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है, इसकी एकमात्र विशेषता है कि यहाँ पर दोस्तों रसदार फल पाए जाते हैं। क्या? रसदार फल। रसदार फल मतलब रसीले फल, ऐसे फल जिनके अंदर रस होते हैं, ऐसे फल कहाँ पाए जाते हैं? भूमध्य सागरीय जलवायु वाले क्षेत्र में। और हम बात करें अमेरिका में, तो उत्तरी अमेरिका में दोस्तों इस टाइप का क्षेत्र कहां पर है? कैलिफोर्निया। तो कैलिफोर्निया में क्या होगा, ये आ, आ, कैलिफोर्निया किसके लिए फेमस होगा दोस्तों? कैलिफोर्निया ये फलों के निर्यात के लिए फेमस होगा। क्यों? क्योंकि वहां के जो फल होंगे ना, वहां पर क्या हो जाएगा, रसीले फल मिलते हैं। क्या मिलते हैं यहाँ पर? रसीले फल बहुतायत मात्रा में मिलते हैं। मुझे बताओ, जहां पर रसीले फल बहुतायत मात्रा में मिलेंगे वहां एक्सपोर्ट नहीं होगा तो क्या होगा? अगर उत्पादन औसत से ज्यादा होगा तो एक्सपोर्ट तो होगा ना होगा भैया, इसमें रटने वाली क्या बात है। तो आपको विशेषता पकड़ के रखना है। और मैं कह रहा हूं यही नहीं, जहां जहां भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र है उन सभी स्थानों पे दोस्तों रसीले फल पाए जाते हैं, क्योंकि वो उसकी विशेषता है। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, कह दक्षिणी अमेरिका के किस देश में भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र पाए जाते हैं? सर गजब, हमने तो यही आज तक सुना था कि भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र भूमध्य सागर के आसपास के देशों में है। इतना तो सर समझ में आया कि पुर्तगाल में, स्पेन में है, दक्षिणी फ्रांस में, यूगोस्लाविया में, उधर आपका तुर्की हो गया, उधर आपका सीरिया हो गया, उधर इजराइल, वो तो सर बर्दाश्त है। लेकिन सर ये जो लीबिया आपने बताया, ये जो ट्यूनीशिया बताया, ये जो अल्जीरिया बताया, ये जो मोरक्को बताया, ये जो कैलिफोर्निया बताया, अब जो चिली बताने चल रहे हैं, इसके बारे में सर हमने नहीं सुना था कि वहां भी भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र पाए जाते हैं। तो दोस्तों दक्षिणी अमेरिका की बात किया तो दक्षिण अमेरिका में कौन सा देश है? अभी अभी मैंने बोला चिली, याद रखेंगे चिली। तो याद रखेंगे जो चिली देश है दोस्तों, जो चिली देश है याद रखेंगे वहां पर किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, वहां पर भूमध्य सागरीय तुल्य क्षेत्र की जलवायु मिलती है, इसलिए यहाँ भी दोस्तों खूब ज्यादा मात्रा में दोस्तों रसदार फल मिलेंगे, है कि नहीं। यहाँ भी एक्सपोर्ट होता होगा, जाहिर सी बात है। क्या कैलिफोर्निया थोड़े खाली एक्सपोर्ट वाला, भाई चिली भी एक्सपोर्ट करता होगा सर, ऐसे तो इजराइल भी करता होगा, ऐसे तो तुर्की में भी होते होंगे, हाँ बहुतायत मात्रा में होते हैं। अब अगर वहां जनसंख्या ज्यादा होगी तो नहीं एक्सपोर्ट करेंगे, जनसंख्या कम होगी उत्पादन ज्यादा होगा तो करेंगे एक्सपोर्ट। हम तो वहां वृक्षों वनस्पतियों की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगले सवाल पर आइए, करा ऑस्ट्रेलिया के किस क्षेत्र में भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र सॉरी जलवायु पाई जाती है। अब देखिए ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया दोस्तों कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया आप डाउन में देख रहे हैं, यहाँ किस प्रकार की घास की मैदान पाई जाती है, डाउन आपने पढ़ा था, ठीक है। तो आपने पढ़ा दोस्तों ये जो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, आप भारत से भी दोस्तों आप जाएंगे नीचे दक्षिण की तरफ देखें, दक्षिण पूर्व की तरफ पे जहां न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड के पास में दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया, तस्मानिया वगैरह वहीं पड़ता है। यहाँ पर दोस्तों भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र ये कहाँ पर मिलता है, ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑस्ट्रेलिया में देखिए ऑस्ट्रेलिया का बहुत बड़ा हिस्सा दोस्तों मरुस्थल में, आप कह सकते हैं कि लगभग 85% उसका जो भूखंड है वो प्रयोग में ही नहीं लिया जाता, केवल 10-15% हिस्सों पे दोस्तों लोग रहते हैं। तो खास करके ऑस्ट्रेलिया का जो दक्षिणी पश्चिमी हिस्सा है, दक्षिणी दक्षिणी पश्चिमी जो हिस्सा है दोस्तों, उन क्षेत्रों में दोस्तों क्या पाया जाता है, यह भूमध्य सागरीय जलवायु क्षेत्र पाया जाता है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अगला बड़ी सवाल करा कौन सा जलवायु प्रदेश दोनों गोलार्धों में महादेशों के पूर्वी भाग में, जो बड़े बड़े महाद्वीप हैं उसके पूर्वी भाग में, पश्चिमी भाग में तो मरुस्थल ज्यादा पाए जाते हैं, पूर्वी भाग में वो भी कितने डिग्री, 25 डिग्री से 45 डिग्री के बीच में दोस्तों पाए जाते हैं। तो क्या पाया जाता है, याद रखिएगा गर्म शीतोष्ण, अभी अभी जो जिसपे आज हमारा पूरा ये लेक्चर है वो है दोस्तों गर्म शीतोष्ण पूर्वी, पूर्वी ठीक है, गर्म शीत, अच्छा गर्म शीतोष्ण पूर्वी क्यों बोला, क्योंकि अभी आपने पढ़ा कि पूर्वी भाग में, इसलिए पूर्वी अब भाग मतलब क्या बोलते हैं, क्या तटी बोल सकते हैं, पूर्वी तटी, पूर्वी तटी तो ऐसे लिखा भी है यहाँ, पूर्वी भाग मतलब पूर्वी तटी, वहां गर्म शीतोष्ण जलवायु पाए जाते हैं। क्या पाया जाता है, गर्म शीतोष्ण जलवायु यहाँ पाया जाता है, खास करके पूर्वी हिस्सों में, कितने से कितने डिग्री के बीच में, 25 से लेकर 45 डिग्री के बीच में पाए जाते हैं। ये तथ्य आप याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल करा किस जलवायु प्रदेश को गर्म शीतोष्ण पूर्वी तटीय जलवायु प्रदेश के नाम से जाना जाता है। इतना हैवी नाम दे दिया ना, अगर इसी को मैं शॉर्टकट में बोलता ना, मैं पता क्या बोलता, मैं एक लाइन की बात करता आपसे, चीन तुल्य जलवायु प्रदेश, जैसे भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु प्रदेश देखा, उसी तरह से चीन तुल्य, चीन तुल्य चीन तुल्य तीन, चीन तुल्य जलवायु प्रदेश, ठीक है। चीन तुल्य यानी चीन में जिस प्रकार की जलवायु पाई जाती है उसी का नाम है, उसी को क्या कहते हैं? गर्म शीतोष्ण जलवायु क्षेत्र। क्या कहते हैं? गर्म शीतोष्ण जलवायु क्षेत्र। इसकी केवल एक विशेषता है कि यह महाद्वीपों के पूर्वी हिस्से में पाई जाती है, इतना दिमाग में रखना आपको, ठीक है। इसी को चीन तुल्य भी कहा जाता है अपने आप में। भाई देखिए, घर का नाम एक स्कूल का नाम, इसी तरह से आप दोनों नाम याद कर लीजिए तो आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। करा चीन तुल्य जलवायु प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है, इसका अन्य नाम क्या है? अभी अभी तो बताया कि इसे गर्म शीतोष्ण जलवायु क्षेत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गर्म शीतोष्ण, गर्म शीतोष्ण जलवायु क्षेत्र, यही तो आपको बताया। चीन तुल्य जलवायु क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? गर्म शीतोष्ण, या कहीं कहीं पे दोस्तों एक और इसका नाम मिलता है आर्द्र उपोष्ण। क्या मिलता है? आर्द्र उपोष्ण जलवायु क्षेत्र, आर्द्र उपोष्ण जलवायु क्षेत्र। आप ध्यान में रखिएगा भैया, निवेदन है आपसे, आपसे निवेदन है, तीनों एक ही को कहा जाता है। जैसे जीरो डिग्री लाइन का मतलब भूमध्य रेखा भी है और विषुवत रेखा भी है। आप कंफ्यूजन हो में आ रहे हैं तो रहिए कंफ्यूजन में, लेकिन जिस दिन आपको समझ में कि तीनों नाम एक ही के लिए प्रयुक्त किए जा रहे हैं, उस दिन सारा कंफ्यूजन समाप्त हो जाएगा। और देशांतर गलती से न बोल दीजिएगा, अक्षांश बोलिएगा। अक्षांश मतलब लेटी हुई रेखाएं, देशांतर मतलब खटी खड़ी हुई रेखाएं, ठीक है। जो सीधी सीधी खींची गई वो देशांतर है। देशांतर रेखाएं वृत्त का निर्माण नहीं करती, वो अर्धवृत्त बनाती हैं। अक्षांश रेखाएं पूरा वृत्त बनाती हैं, गोल होती हैं, ठीक है, चाहे वो कहीं भी हो, किसी भी डिग्री। साढ़े तेईस डिग्री जो अक्षांश रेखा कर्क रेखा है वो भी अपने आप में वृत्त है। शुरुआत मैंने पढ़ाया, ये सब बातें ध्यान रखें, ठीक है। तो यहाँ वो समझिएगा ये वाली बात, ठीक है, बहुत पॉइंट की बात है, बहुत अच्छे से। और कितने से कितनी डिग्री वो भी याद रखिए। मान लीजिए ये तो नाम हो गया, लोकेशन इनका क्या था? लोकेशन ये था दोस्तों 25 डिग्री से 45 डिग्री, और दोनों में चाहे आप दोस्तों उत्तरी उत्तरी गोलार्ध में कहिए, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में कहिए या फिर दक्षिणी गोलार्ध में कहिए, चाहे उत्तरी गोलार्ध की बात कीजिए चाहे आप दक्षिणी गोलार्ध की बात कीजिए, भाई विस्तार तो दोनों जगह है ना। हाँ, और कहाँ पर है तो पूर्वी हिस्से में है, महाद्वीपों के पूर्वी हिस्सों में दोस्तों विकसित हैं, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। कह किस जलवायु प्रदेश में ग्रीष्म काल में, गर्मी के समय में, ग्रीष्म काल में यानी गर्मी के समय में काफी गर्मी पड़ती है। क्या लिखा है दोस्तों? काफी गर्मी पड़ती है। वह औसत तापमान कितना रहता है दोस्तों? 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। अच्छा, हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं चीन तुल्य जलवायु क्षेत्र के बारे में। तो दोस्तों सीधे सीधे कहिए ना, चाहे चीन तुल्य कहिए, चाहे क्या कहिए, चाहे आप कहिए गर्म शीतोष्ण, क्या कहिए, चाहे गर्म शीतोष्ण कहिए, चाहे चीन तुल्य कहिए, एक ही बात है, ठीक है। चाहे इसको आर्द्र उपोष्ण कर लीजिए, एक ही बात है, ठीक है।
आर्द्र उपोष्ण कर लीजिए, ठीक है। ये जो क्षेत्र दोस्तों यहाँ पर गर्मी के टाइम में क्या होता है, खूब गर्मी पड़ती है और ठंडी के टाइम में खूब ठंडी भी पड़ती है, दोनों बातें होती हैं, ठीक है। करा किस जलवायु, अच्छा कितना औसतन, तो गर्मी के समय में बहुत गर्मी मतलब ऐसा नहीं कि 50 डिग्री सेल्सियस, औसतन कितना दोस्तों 32 डिग्री सेल्सियस। उसी तरीके से ठंडी के समय में शीतकाल में काफी ठंडी पड़ती है। हाँ, ठंडी के समय में इतनी ठंडी होती है कि तापमान जो होता है वो हिमांक से नीचे चला जाता है। कोई भी तापमान अगर हिमांक से नीचे चला गया तो बर्फ तो बनना ही बनना है, तो बर्फबारी वाला मौसम आ गया। गर्मी में उतना गर्मी तो 32 डिग्री सेल्सियस तो ठीक है ठाक है, लेकिन दोस्तों ठंडी में दोस्तों ज़्यादा ठंडी पड़ता है। फिर हम किसकी बात कर रहे हैं, फिर हम उसी क्षेत्र की बात कर रहे हैं, चाहे आप इसे गर्म शीतोष्ण कहिए, बार बार आपको समझा रहा हूँ, चाहे आप इसे आर्द्र उपोष्ण कहिए, क्या कहिए, आर्द्र उपोष्ण कहिए, या फिर आप इसे क्या कहिए, आप इसे चुन चीन तुल्य कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, जवाब तो एक ही है, जवाब एक ही है, कुछ अलग से नहीं है, ठीक है। मुझे लगता है समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अपना नोट्स उठाइए, जरा ढूंढिए कि आपने अगर World Geography पढ़ा तो ये वाली टॉपिक क्यों नहीं पढ़ा। Nitin Sir कुछ अपने से नहीं पढ़ा रहे हैं, ये सब इंपॉर्टेंट है और सब आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। नहीं पढ़ेंगे तो नुकसान आपका, आपको तो बेवकूफ बना दिया गया। ढूंढिए और लड़िए मत किसी से, अब से पढ़ लीजिए खुद से, भैया नौकरी आपको करनी है तो अब से पढ़ लीजिए, काहे किसी से लड़ाई करना, काहे किसी से पूछना, जानते रहो कौन अच्छा कौन बुरा, इसको लिख लो अभी अपने कॉपी में। अगला सवाल दे रहा है कि गर्म शीतोष्ण पूर्वी तटीय जलवायु प्रदेश, आप तो जान ही रहे हैं, ठीक है, कि गर्म शीतोष्ण कहाँ पर है, पूर्वी महाद्वीपों के पूर्वी हिस्से में पाए जाते हैं, ठीक है। प्रदेश किस ऋतु में काफी वर्षा, ठंडी गर्मी के बारे में तो पढ़ लिया, अच्छा गर्मी के बारे में क्या पढ़ा आपने, गर्मी के बारे में पढ़ा कि औसतन 32 डिग्री सेल्सियस तक दोस्तों तापमान रहता है। आपने ठंडी के बारे में दोस्तों क्या पढ़ा, ठंडी में दोस्तों तापमान जो होता है हिमांक से क्या हो जाता है, नीचे चला जाता है। तो ये वर्षा कब होती है, वर्षा दोस्तों जो भी वर्षा होती है यहाँ वो ग्रीष्म काल में ही वर्षा होती है। ग्रीष्म काल मतलब, ग्रीष्म काल मतलब गर्मी के समय में ही वर्षा होती। ओहो, ये बात है 32 डिग्री सेल्सियस पर मेंटेन होने का, या औसतन जो 32 डिग्री कहा गया, भाई अब गर्मी में बारिश हो जाएगा तो कहाँ गर्मी का एहसास रहेगा, तो ये भी ध्यान दीजिए। पूछता सवाल टेक्निकल सवाल है, ठीक है, बच्चा कंफ्यूजन में आ जाता है, तो पहले से याद रखिए ग्रीष्म काल में ही दोस्तों यहाँ वर्षा होती है, शीतकाल में मत करा दीजिएगा, ठीक है। हमारे देश में शीतकाल में भी वर्षा होती होती है ना, ठीक है, होती है कि नहीं, पश्चिमी विक्षोभ वगैरह जब आते हैं चक्रवाती वर्षा शीतकाल ठंडी के समय में भी होती है। करा गर्म शीतोष्ण पूर्वी जलवायु प्रदेश में कुल औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है? सर ये वाला जो क्षेत्र होता है वहां औसतन कितनी वर्षा होती है, ठीक ठाक होती है, ठीक है, 100 सेंटीमीटर से ऊपर जहां वर्षा है आप कह सकते हैं, ठीक है, ठीक है, 122 सेंटीमीटर औसतन दोस्तों ये औसतन है, ठीक है, औसतन कितनी वर्षा होती है दोस्तों? 122 सेंटीमीटर औसतन, 122 कर लीजिए, 125 कर लीजिए, ठीक है, एकदम नाप जोक के मत रखिए, ठीक है, इसी के आसपास वर्षा है 120, 22, 25, ठीक है। अगला सवाल दे रहा है कि एशिया के, एशिया में किन क्षेत्रों में गर्म शीतोष्ण पूर्वी जलवायु प्रदेश पाया जाता है? मतलब एशिया का वह कौन सा क्षेत्र है जहां चीन तुल्य, चीन तुल्य जलवायु पाई जाती है? क्या पाई जाती है? चीन तुल्य जलवायु क्षेत्र। ये अब देखिए चीन तुल्य मतलब ये तो कंफर्म होगा कि सर चीन में तो पक्का है, और चीन में कहां पर? तो याद रखिएगा उत्तरी चीन और मध्यवर्ती चीन में, उत्तरी, उत्तरी एवं मध्यवर्ती चीन, उत्तरी एवं मध्यवर्ती चीन में दोस्तों इस प्रकार की जलवायु, अरे इसका नाम ही है भैया चीन तुल्य जलवायु प्रदेश। हमने इसका नाम क्या बताया कि चाहे आप इसे आर्द्र उपोष्ण, अब देखिए मान लीजिए यहीं पे कोई ये ना लिख के क्या दे देता आर्द्र उपोष्ण, आप घबरा जाते हैं। अरे मैंने आपसे कहा यार तीन नाम है, मत घबराओ। आर्द्र उपोष्ण कहे, गर्म शीतोष्ण कहे, चीन तुल्य कहे, जवाब तो ही है ना। और उसके नाम में ही चीन लगा है तो इसका मतलब कंफर्म है कि भाई ये जलवायु कहाँ पाई जाएगी? चीन में तो पक्का पाई जाएगी। जैसे भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र, जहां भूमध्य सागर होगा उसके आसपास के देश में तो उस तरह की जलवायु पाई जाएगी ना, उसी के नाम पर तो उसका नाम रखा गया, ठीक है। ये आप याद रखेंगे। तो विशेष रूप से दोस्तों ये कहाँ पाई जाती है? चीन में पाई जाती है। मैं आपको विश्वास दिला दूं, जितने शिद्दत और मेहनत से मैं क्लास पढ़ा रहा हूँ उतनी शिद्दत के साथ दोस्तों डेढ़ सौ लेक्चर में आपको इतिहास पढ़ाया हूँ, अस्सी लेक्चर में संविधान पढ़ाया हूँ, और आगे दोस्तों World Geography की क्लास चली रही है। अगर ये क्लास आप लेट में देखेंगे तो हो सकता है World Geography समाप्त हो गया हो, इंडियन ज्योग्राफी आ रहा हो, तो आप एक बार प्लेलिस्ट में विजिट कीजिए, वहां आपको पता चल जाए कब कौन सी क्लास दी गई है, ठीक है। तो चैनल से जुड़े रहिए Study91 से, गंभीरता से इस तरह से क्लास लीजिए। देखिए जो बहुत जरूरी चीजें हैं ना तभी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। मैं चाहता तो स्किप कर सकता था, लेकिन उससे हमें कोई लाभ नहीं है। मैं चाहता हूं आप सब कुछ पढ़िए, कोई ऐसा पॉइंट ना हो जिस पर Nitin Sir ने चर्चा न किया हो, ठीक है। बाद में ये सब चीजें आप याद रखेंगे। अगला सवाल दे रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका का कौन सा भाग गर्म शीतोष्ण पूर्वी तटीय, पूर्वी तटीय जलवायु के अंतर्गत आता है? अच्छा, इसके पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा? इसके पहले हम लोगों, हम लोगों ने पढ़ा था भूमध्य सागरीय तुल्य प्रदेश, ठीक है, भूमध्य सागरीय तुल्य प्रदेश, ठीक है, तुल्य प्रदेश या प्रदेश मत कहिए, हाँ ठीक है, ये, ये जो जलवायु क्षेत्र है ये कहां पर है? तो हमने पढ़ा था दोस्तों कैलिफोर्निया का नाम। अमेरिका में ही दोस्तों हमने किसका नाम पढ़ा था? हमने पढ़ा था कैलिफोर्निया का नाम, लेकिन ये तब पढ़ा था जब हमसे पूछा जाता भूमध्य सागरीय तुल्य जलवायु क्षेत्र के बारे में, तब मुझे हमने ये पढ़ा था। अभी, अभी ये पूछ रहा है तो इसका मतलब हो गया ये चीन तुल्य पूछ रहा है कि अमेरिका में चीन तुल्य जलवायु क्षेत्र कहाँ मिलते हैं। चीन तुल्य जलवायु क्षेत्र मतलब गर्म शीतोष्ण कहे चाहे आर्द्र उपोष्ण कहे, तो संयुक्त राज्य अमेरिका का जो दक्षिण पूर्वी भाग है, कौन सा? दक्षिणी पूर्वी भाग, दक्षिणी और पूर्वी, उत्तरी अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका बोल रहा है, संयुक्त राज्य अमेरिका है कहां पर? उत्तरी अमेरिका में, मैक्सिको के पास में, ठीक है, मैक्सिको के ऊपर उत्तर में जाएंगे, उसका जो दक्षिणी पूर्वी एरिया है वहां पर दोस्तों इस तरह की जलवायु मिलती है, चीन तुल्य जलवायु, ठीक है, ये आप याद, दक्षिणी पूर्वी, पश्चिमी नहीं, दक्षिणी पूर्वी, ध्यान दीजिएगा, पश्चिमी नहीं, फिर से बोल रहा हूं बार बार, इसको आप अच्छे से ध्यान रखिए। मतलब अटलांटिक ओशियन साइड जाइए, आपको प्रशांत साइड नहीं जाना है अगर आप मैप में देखेंगे तो। करा दक्षिण अफ्रीका व ऑस्ट्रेलिया का दक्षिण पूर्वी तटीय भाग किस जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आता है? दोस्तों यहां भी चीन तुल्य जलवायु क्षेत्र पाया जाता है। अब देखिए, चाहे चीन तुल्य लिखे, चाहे आर्द्र उपोष्ण लिखे, आर्द्र उपोष्ण लिखे, चाहे गर्म शीतोष्ण लिखे, एक ही बात है ना, हमने तीनों लिख दिया, ठीक है, घबराना नहीं है आपको, ठीक है। ये पाया जाता दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में और दक्षिणी अफ्रीका में, कहां पर? उसके दक्षिणी पूर्वी तटों पर। और अमेरिका में का दक्षिण पश्चिम थोड़ा था, वहां भी तो दक्षिण पूर्वी था। तो मोस्टली आपको यही याद रखना, दक्षिण पूर्वी तट। आपने पढ़ा तो ना भाई कि महाद्वीपों के पूर्वी तट पर पाए जाते हैं, तो कहाँ पश्चिम दिमाग में ला रहे हैं अपने? पश्चिम का तो कोई बात ही नहीं करना आपको, जो भी बात करना पूरब की बात करना है, ठीक है, ये ध्यान में रखिए आप लोग। आगे देखिए, करा चीन तुल्य जलवायु प्रदेश की अवस्थिति महाद्वीपों के किस भाग में पाई जाती है? अरे 25 से 45 डिग्री पढ़ा तो आपने, अगर आप बात करेंगे कहां पढ़ा, 25 से 45 डिग्री में पाई जाती है। उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध दोनों में पाई जाती है, उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध दोनों में पाई जाती है, गोलार्ध दोनों में पाई जाती है। और कहां पाई जाती है? ये महाद्वीपों के पूर्वी भाग में पाई जाती है। ये भी तो आपने पढ़ा, महाद्वीपों के पूर्वी भाग में पाई जाती है, ठीक है। तो ये सब आप याद रखिए। और कुछ बताना है क्या? यही तो पूछना था। अलग अलग देश में भी आपने देख लिया, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्वी में देख लिया, दक्षिण अफ्रीका के दक्षिण पूर्वी में देख लिया, ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्वी में देख लिया, स्पेशली चीन में देख लिया, उत्तर और मध्यवर्ती चीन में देख लिया, ब्राजील वगैरह देख लीजिए, ठीक है। अगर अलग से आप पढ़ना चाहते हैं ब्राजील वगैरह याद रखिए, वहां पर भी दोस्तों इस तरह की जलवायु क्षेत्र है। करा ठंडा समशीतोष्ण, अभी क्या था, अभी हम लोग पढ़ रहे थे गर्म शीतोष्ण, जो ध्यान दीजिएगा अभी तक आपने पढ़ा दोस्तों गर्म शीतोष्ण, तो गर्म शीतोष्ण को ही आपने कहा कि गर्म शीतोष्ण ही क्या है, चीन तुल्य है। क्या है? चीन तुल्य। अब यहां पर स्टॉप लगाइए। अब आपसे क्या कह रहा है, गर्म शीतोष्ण नहीं, अब आपसे कह रहा है ठंडा समशीतोष्ण। क्या कह रहा है दोस्तों, अभी गर्मी की बात कर रहा है, आप ठंड की बात कर दिया, ठंडा समशीतोष्ण। तो जब ठंडा समशीतोष्ण लिखे तब याद रखिए ये ब्रिटिश वाले की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? ब्रिटिश की बात कर रहा है। चलिए पहले पढ़ते हैं क्या है। कह रहा है ठंडा समशीतोष्ण पश्चिमी तटीय जलवायु प्रदेश, ये पश्चिमी तटीय है, जबकि ये चीन तुल्य क्या था दोस्तों, यहाँ पे नोट कीजिए, ये जो गर्म शीतोष्ण था ये पूर्वी तटीय था। क्या था दोस्तों? ये पूर्वी तटीय था, यही ना। और ये जो आप पढ़ रहे हैं दोस्तों ये क्या है, ये आपका पश्चिमी तटीय है। क्या है दोस्तों? ये आपका पश्चिमी तटीय है, यही तो आप पढ़ना चाह रहे हैं, ठीक है। अब देखिए क्या लिख रहा है, कह रहा है पश्चिमी तटीय का विस्तार दोनों गोलार्धों में किन अक्षांशों के बीच महादेशों के पश्चिमी तट पर, ठीक है, स्थित है। तो याद रखिएगा ये वाला जो था, ये ये जो गर्म शीतोष्ण था, इसके लिए हमने पढ़ा 25 डिग्री से 45 डिग्री।
तो दोस्तों ये गर्मी था, ठंडी में अगर आपको जाना है तो 45 क्रॉस करना पड़ेगा ना, तो यहाँ पे स्टार्ट करिए, यहाँ जो आप करेंगे आप करिए 45 से 60 डिग्री, कितना करेंगे 45 से 60। अब देखिए 45 से 60 बहुत सारी किताबों में दिया 45 से 60, और बहुत सारी किताबों में 45 न मान के इसे 40 से 65 मान लिया गया है। इधर 5 डिग्री घटा के इधर 5 डिग्री बढ़ा दिया गया, कोई दिक्कत? अचानक से तो ऐसा नहीं होगा ना कि कोई रेखा पार करेंगे, इधर तो गर्मी 45 डिग्री, इधर तक गर्मी, इधर है ठंडी, ऐसा नहीं होगा ना, गर्मी है ठंडी, ऐसा नहीं होगा। तो शुरुआत कहां से हो जाती है? गर्मी का अंत 45 तक मिलता है, ठंडी की शुरुआत 40 से हो जाती है, इसीलिए 40 से 65 तक भाग रहे हैं। सर दोनों में सही क्या माने? ये वाला सही मानिए, 40 से 65, ये भी है, अगर आप कॉन्सेप्ट पर देखेंगे ये भी है इस आधार पर, ठीक है। आप ये भी, अब मैं डायरेक्ट ये बता दूं, ये वाला बता दूं, बच्चा कहेगा सर गजब बेवकूफ बना रहे हैं, कह रहे हैं 25 से 45 क्या होता है, गर्म शीतोष्ण होता है, और कह रहे हैं 40 से 60 जो है या 65 जो है वो आपने सर बता रहा है ठंडा शीतोष्ण, ठीक है। ये तो सर बेवकूफ बना रहे हैं आप। अब बीच वाला जो दोनों में आएगा, इसलिए मैं बता रहा हूं कि नहीं ऐसा होता है, क्योंकि ये जो क्षेत्र होते हैं यहाँ दोनों की विशेषता मिलती है, ठीक है, इसलिए ऐसा बताया मैंने आपको। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल दे रहा है कि ठंडा समशीतोष्ण पश्चिमी तटीय जलवायु प्रदेश का विस्तार दोनों गोलार्धों में महादेशों के किन तटों पर पाया जाता है, किस वाले तट पर? ये भैया हम काहे अलग से बताएं भाई, लिखा तो है, क्या लिखा है पढ़िए, सवाल में ही जवाब लिखा है, उसका नाम ही है ठंडा समशीतोष्ण पश्चिमी तटीय जलवायु। तो पश्चिमी तटीय जलवायु जब लिखा है तो सिंपल सी बात है पश्चिमी तट पर होगा, पूर्वी तटीय लिखता तो पूरब तट पर होता, समझ में। जैसे ये वाला था, इसको पूर्वी तटीय बोलते थे, चीन तुल्य जो था ये महाद्वीपों के पूर्वी हिस्से में था, ये महाद्वीपों के पश्चिमी हिस्से में है, समझ में आ रहा है ना। तो ये कहाँ पाया जाता दोस्तों, ये पश्चिमी पश्चिमी तट पर पाया जाता दोस्तों, पश्चिमी तट पर दोस्तों यह पाया जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। बढ़िया सवाल, इससे अच्छा क्या आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा ठंडा समशीतोष्ण पश्चिमी तटीय जलवायु प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है? हाँ, जैसे चीन वाले का दिया था उसी पहले ऊपर ही बता दिया मैंने आपको, किसे कहते हैं दोस्तों, ब्रिटिश तुल्य। क्या कहते हैं, ब्रिटिश तुल्य जलवायु के नाम से दोस्तों, जलवायु के नाम से जाना जाता है। चाहे ब्रिटिश तुल्य लिखे, चाहे ठंडा समशीतोष्ण पश्चिमी जलवायु क्षेत्र लिखे, एक ही बात है, ठीक है। जैसे इसमें उसमें तीन नाम था, एक आर्द्र उपोष्ण भी पढ़ा था आपने, ठीक है, उसी तरह से यहां भी है, ठीक है। आगे बढ़िए, करा किस जलवायु प्रदेश में पूरे वर्ष समुद्र का प्रभाव बना रहता है? समुद्र का प्रभाव बना रहता है, जिससे यहाँ ना तो जाड़े में अधिक ठंड पड़ती है और ना ही गर्मी में अधिक गर्मी पड़ती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों पहले बता दिया कि पूरे वर्ष पूरे साल समुद्र का प्रभाव बना रहता है, इस कारण हम किस क्षेत्र की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं दोस्तों ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र की। किसकी बात कर रहे हैं?
हम ब्रिटिश तुल्य ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र या प्रदेशों की बात कर रहे हैं, वहाँ न ज़्यादा ठंडी पड़ती है न ज़्यादा गर्मी पड़ती है, क्योंकि दोस्तों समुद्र का प्रभाव दोस्तों वहाँ बना रहता है, ये वहाँ पर मेन कारण। समुद्र का प्रभाव का मतलब क्या है? अरे समुद्री समीर होगा, ठीक है, समुद्र से स्थल की ओर, स्थल से समुद्र की ओर जब हवाएं चलेंगी तो वहाँ दोस्तों ज़्यादा मौसम में इंपैक्ट नहीं पड़ता। करा ब्रिटिश तुल्य प्रदेश में जाड़े में तापमान कितना रहता है? दोस्तों अगर मैं आपको याद दिलाऊं कि चीन तुल्य जो क्षेत्र था, भाई पीछे का कंपैरिजन करना पड़ेगा ना, तो चीन तुल्य में आपने पढ़ा था गर्मी के समय में 32 डिग्री सेल्सियस औसतन था, ठीक है, और ठंडी के समय में आपने पढ़ा था कि तापमान जो था वो हिमांक से नीचे चला जाता था। किससे? हिमांक से नीचे चला जाता था। और वर्षा जो होती थी, वर्षा चीन तुल्य वाले में आपने वर्षा भी पढ़ा कि वर्षा कब होता था, वर्षा ग्रीष्म ऋतु में होता था। कितना होता था? तो 120 से 125 सेंटीमीटर के आसपास। हमने आपको एग्जैक्ट 122 सेंटीमीटर बताया, ठीक है, पता हमें, ठीक है, लेकिन आप याद रखिए। उसी तरीके से करा ब्रिटिश तुल्य जो क्षेत्र है, यहाँ जाड़े में तापमान कितना रहता है? तो दोस्तों जाड़े में तापमान 2 से 10 डिग्री सेल्सियस रहता है। कितना? 2 से 10। सर बड़ा अच्छा रहता है। चीन तुल्य वाले में तो हिमांक से नीचे चला गया था, यहाँ तो फिर भी ठीक है। हाँ ठीक है, क्यों ठीक है? क्योंकि ये समुद्र के किनारे स्थित होते हैं क्षेत्र, इसलिए ठीक है, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसीलिए तो कह रहा कि प्रभाव बना रहता है। कह रहा ब्रिटिश तुल्य प्रदेशों में जाड़े में गर्मी में कितना तापमान रहता है, दोनों लिख रहा दोस्तों, ठंडी के समय में और गर्मी के समय में तापमान कितना रहता है। तो एक तापमान तो हमने देख लिया, जाड़े के समय में तापमान कितना रहता है दोस्तों, तो 2 डिग्री से लेकर 10 डिग्री सेल्सियस तक तापमान रहता है। गर्मी वाला अलग से नोट कर लेते हैं। गर्मी के समय में तापमान जो होता है ये 15 डिग्री सेल्सियस से 18 डिग्री सेल्सियस रहता है, ये गर्मी में रहता है। सर बढ़िया है कुल मिला जुला के। वो अगर अगर उसके आधार पर देखा जाए ये चीन तुल्य वाले में, तो चीन तुल्य वाले में तो 32 डिग्री जा रहा था, यहाँ तो फिर भी ठीक है। और चीन तुल्य और भी जाता, 32 नहीं हो सकता, वो 35, 36, 38 चला जाता, लेकिन क्योंकि गर्मी के समय में ग्रीष्म ऋतु में दोस्तों वर्षा हो जाती, इस वजह से दोस्तों थोड़ा बचाव हो गया था, मौसम ठीक ठाक हो गया था, ठीक है। तो दोनों आप याद रखेंगे। यहाँ से ज्यादा सवाल तो नहीं बनते, लेकिन कभी कभी पूछे जाते हैं सवाल। अगला सवाल दे रहा है कि ठंडा समशीतोष्ण पश्चिमी तटीय जलवायु प्रदेश में औसतन वार्षिक तापमान कितना रहता है, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ चीन तुल्य की बात करें, चीन तुल्य की, तो चीन तुल्य में दोस्तों गर्मी के समय में जो तापमान आपने पढ़ा वो पढ़ा दोस्तों कितना, औसतन 32 डिग्री सेल्सियस पढ़ा। यहाँ पर दोस्तों वार्षिक तापमान कितना रहता है, तो याद रखिएगा इसको आप 10 डिग्री सेल्सियस मान सकते हैं औसतन, ठीक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों अगर आप ठंडी की बात करेंगे तो ठंडी में 2 से 10 चल रहा है, अगर आप यहाँ बात करेंगे इसकी तो यहाँ अट्ठारह डिग्री सेल्सियस है, दोनों के बीच में आएंगे तो लगभग इतना ही मिलेगा, ठीक है। चलिए इसको याद रखेंगे।
आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, करा किस जलवायु प्रदेश में पूरे वर्ष पछुआ पवन चलती है? पूरे साल क्या चलती है दोस्तों? पछुआ पवन चलती है और कहीं कहीं हिमपात होता रहता है। हिमपात मतलब बर्फबारी भी होता रहता है दोस्तों। ये कहाँ होता है? तो ये ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र की खासियत है, ठीक है, ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र की यह खासियत है। और एक बात और याद रखेंगे, ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र में इसीलिए कहा जाता है कि पूरे वर्ष समुद्र का प्रभाव बना रहता है, समुद्र का प्रभाव, क्योंकि समुद्र से हमने कहा ना हवाएं चलती हैं, उसी कारण दोस्तों ऐसा होता है। तो इस तथ्य को भी आप नजरअंदाज न कीजिएगा, याद रखिएगा। अगला सवाल दे रहा है कि किस जलवायु प्रदेश में समुद्र की ओर से गर्म जलधाराओं को पार कर, कर आने वाली पवनों से साल भर वर्षा होती रहती है? क्योंकि दोस्तों क्या है, गर्म जलधाराओं को पार कर रही हैं तो हवाएं चलेंगी तो अपने साथ आर्द्रता भी उठा लेंगी, ठीक है। और ये कहाँ की खासियत दोस्तों? ये ब्रिटिश तुल्य क्षेत्रों की खासियत है, ब्रिटिश तुल्य की खासियत है। ब्रिटिश तुल्य क्षेत्रों में कुछ कुछ जगहों पर हिमपात होता, हर जगह पे नहीं, ध्यान दीजिएगा। जबकि अगर आप चीन तुल्य की बात करेंगे तो वहाँ टेम्परेचर हमेशा ठंडी के समय हिमांक से नीचे चला जाता है, तो वहाँ ज्यादा दिक्कत रहती है। करा किस जलवायु प्रदेश में आकाश सदैव बादलों से भरा रहता है? भरा रहता है मतलब हमेशा वर्षा होती रहती, ठीक है, क्योंकि हवाएं ही दोस्तों चलती हैं, ठीक है, समुद्री हवाएं चलती हैं इस वजह से, ठीक है। तो कहां पर दोस्तों, ये अभी भी जो मैंने आपको बताया कि ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र हैं इसमें, ठीक है, किस कारण चलती है? क्योंकि यहाँ पर समुद्री प्रभाव बना रहता है, पीछे आपने पढ़ा ना, उसी कारण दोस्तों ऐसा हो रहा है। करा ब्रिटिश तुल्य क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा किस दिशा में घटती जाती? भाई अच्छा एक बात बताइए, ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र कहाँ होते हैं? तो ब्रिटिश तुल्य क्षेत्र होते हैं पश्चिम तटीय, पश्चिमी तटीय हिस्सों हिस्सों पर पाए जाते हैं, यही ना। पूर्वी तटीय में तो आपने गर्म शीतोष्ण पढ़ा, ये कहाँ पाए जाते हैं? पश्चिमी तटीय होते हैं। करा किस दिशा में जाएंगे कि घटता जाएगा? तो याद रखिएगा जैसे जैसे पश्चिम से पूरब की तरफ बढ़ेंगे, पश्चिम से, क्योंकि पश्चिम में तो विस्तार है, पश्चिम से पूर्व की तरफ आएंगे, पूर्व की तरफ, तब दोस्तों क्या होगा, पूर्व की तरफ आएंगे तो ये घटता जाएगा। सिंपल सी बात है, क्योंकि पूरब की तरफ क्या है, पूरब की तरफ गर्म शीतोष्ण है। क्या रटना क्या है यार, अरे पश्चिम की तरफ इसका विस्तार है, जैसे जैसे पूरब में जाएंगे कम होता जाएगा, सिंपल सी बात है, इसमें ज्यादा दिमाग नहीं खर्च करना आपको। करा किस जलवायु प्रदेश में वर्षा अधिकांशतः फुहारों के रूप में होती है, ठीक है, क्या होता है दोस्तों, खूब तेज वर्षा नहीं होती है, फुहारों के रूप में वर्षा होती है दोस्तों, ये ब्रिटिश तुल्य की खासियत है। क्यों ऐसा होता है दोस्तों? समुद्री समीर यार, समुद्री समीर गर्म जलधाराओं के ऊपर से बहते हुए जाते हैं, काहे ना करे वर्षा बताइए। अब हवा में ह्यूमिडिटी होगी, ठीक है, तो वर्षा तो होगा ना, ठीक है। तो ये सब बहुत सारे कारण, यहाँ पर कोई एक दो कारण नहीं है, लेकिन ये एक मुख्य कारण है, यहाँ फुहारों के रूप में वर्षा होती है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। और जबकि अगर आप चीन तुल्य क्षेत्रों में बात करेंगे तो वहाँ वर्षा की मात्रा औसतन जो है वो 120 से 125 सेंटीमीटर के बीच है, हमने फिलहाल 122 बताया, तो आप पूरा बात याद रखेंगे, ठीक है। Study91 पर ऐसे विषय जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं, ये उनके हैंड रिटन नोट्स हैं, आप इन्हें परचेज कर सकते हैं हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से।
किताबें भी आ गई हैं, तो आप जुड़िए हमारे चैनल के साथ और गंभीरता से पढ़ना हो तभी जुड़िए, वरना देखता हूँ कि नहीं अच्छी चीज़ें, अच्छे कंटेंट आजकल मार्केट में देने वाले बचे नहीं, जो देते हैं उनका कोई कीमत नहीं है, कोई अस्तित्व ही नहीं है। जैसे मैं आपको अच्छे से पढ़ा रहा हूँ ना, कितना वाचिंग आ जा रहा है, लेकिन कभी कभी दोस्तों ना इन सारी चीज़ों को ताक पे रखना पड़ता है कि नहीं हमें वाचिंग से मतलब नहीं है, हमें मतलब है अपने वसूलों से। अगर हमने कहा कि मैं आपको पढ़ाऊंगा तो पढ़ाऊंगा, ये मैटर नहीं करता कि कौन देख रहा है कौन नहीं देख रहा। मुझे पता है कि मेरे मैटर में दम है, मेरे कंटेंट में दम है। ये वो टॉपिक हैं जो आपको जनरली कोई नहीं पढ़ाता। आप बहुत पैसे देकर आते होंगे, आप अपनी कॉपी खोलिए, देखिए आपकी कॉपी में सारी बातें लिखी हैं कि नहीं लिखी हैं। मैं डंके की चोट पे कहता हूँ, नहीं पढ़ाते लोग, ठीक है, क्योंकि अपने आप में डिफिकल्ट टॉपिक है। ऐसा नहीं कि मेरे लिए डिफिकल्ट नहीं, हमें भी पढ़ाने के लिए मेहनत करना पड़ता है, सीखना पड़ता है, आपसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तब ना इतनी सारी इतनी बातें दिमाग में आ रही हैं, तब मैं आपको शेयर कर पा रहा हूँ कि कहाँ किस तरह के जलवायु क्षेत्र पाई जाती है, उनकी क्या विशेषता है, कैसे सवाल बनते हैं, ये सवाल निकालने पड़ते हैं ढूंढ के, ठीक है। तो अगर आप समझेंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ये आपसे निवेदन है, बाकी आपकी मर्जी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। पीछे प्लेलिस्ट में जाकर और भी वीडियोज़ दे सकते हैं, ठीक है। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much. जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल, वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि तभी नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कब कौन सी क्लास दी जाती है, ठीक है। धन्यवाद।